प्रेज लॉर्ड, हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो, हमारे अति पवित्र परमेश्वर के नाम की स्तुति और महिमा आज के दिन हो। हालेलुया। मेरे प्रिय लोग, प्रभु ने हमें एक साथ 2021 जनवरी तेरह तारीख अनुग्रहित करके दिया है कि हम अपने पिता को हम धन्यवाद करें, स्तुति करें, आराधना करें। हालेलुया। इसलिए अपने सर्वशक्तिमान प्रभु को हाथ उठाकर स्तुति करें। हालेलुया। धन्यवाद पिता, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। अपने हाथों को उठाकर सभी लोग स्तुति करें पिता को। हालेलुया। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। पिछले पूरे दिन प्रभु ने हमें संभाला है, इसलिए धन्यवाद दे प्रभु को। हमें अच्छी नींद दी प्रभु ने, इसलिए धन्यवाद दे प्रभु को। हालेलुया। हम सोए लेकिन परमेश्वर ने हमें संभाला और आज के दिन जगाया है। इस, इसलिए प्रभु की कृपा को याद करके स्तुति करें। हालेलुया। प्रभु ने अद्भुत तरीके से हमें संभाला है मेरे प्रिय लोग, और आज हमें जगाया है, इसलिए धन्यवाद दे। आज भी हमें जयवंत, हमें हाथ पकड़कर हमें चलाने वाले हैं, उस प्यार के लिए धन्यवाद दे। हालेलुया। दिल से धन्यवाद करें। यहोवा अच्छा है, भला है, उनकी दया हमेशा की है। मेरे साथ कहे, मेरा यीशु अच्छा है, भला है, उनकी दया हमेशा की है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। धन्यवाद पिता, धन्यवाद, धन्यवाद प्रभु। हम आपकी आराधना और स्तुति करते हैं। भजन संहिता तीस में ऐसे लिखा है, हे यहोवा मैं तुझे सराहूंगा क्योंकि तूने मुझे खींच कर निकाला है और मेरे शत्रुओं को मुझ पर आनंद करने नहीं दिया। कितने लोग इस वचन को अपना साक्षी या अपना गवाही के तौर पे बोल सकते हैं, क्योंकि परमेश्वर हमें बचाने वाला प्रभु है। हमें कभी भी शत्रुओं के सामने निंदित होने नहीं दिया है प्रभु ने। हालेलुया। इसलिए धन्यवाद दे, सराहे प्रभु को। और आगे चार आ, से हम पढ़ेंगे, उसमें से लिखा है, यहोवा के भक्तों उसका भजन गाओ और जिस पवित्र नाम से उसका स्मरण होता है उसका धन्यवाद करो, क्योंकि उसका क्रोध तो क्षण भर का होता है, परंतु उसकी प्रसन्नता जीवन भर की होती है। कदाचित रात को रोना पड़े परंतु सवेरे आनंद पहुंचेगा। हालेलुया, आमीन। इसलिए याद रखें मेरे प्रिय लोग, अगर आज आप किसी भी बात से, भार से या आप किसी परेशानी से है, याद रखें ये वचन कि रात को रोना पड़े परंतु सवेरे आनंद पहुंचेगा। क्यों? तूने मेरे लिए विलाप को नृत्य में बदल डाला, तूने मेरे टाट उतरवा कर मेरी कमर में आनंद का पटुका बांधा है। हालेलुया। इसलिए धन्यवाद करें, स्तुति करें प्रभु को। हालेलुया, ताकि मेरी आत्मा तेरा भजन गाती रहे और कभी चुप ना हो। हे मेरे परमेश्वर यहोवा, मैं सर्वदा तेरा धन्यवाद करता रहूंगा। हालेलुया। इसलिए मेरे प्रिय लोग, ये आवाज सुनने वाले हर एक प्रिय लोग, कोई भी चुप ना रहे, लेकिन प्रभु की स्तुति करे, भजन गाए, जितना प्रभु की आराधना कर सकते हैं, धन्यवाद कर सकते हैं, करते रहे। हालेलुया। क्योंकि प्रभु ने हमें अद्भुत तरीके से अब तक संभाला है। हर एक आशीषों को याद करके आप अपने हाथों को उठाकर स्तुति करें। आइए हम साथ में प्रार्थना करेंगे। हम जानते हैं कि परमेश्वर हर एक जन के मन में आराधना और स्तुति करने के लिए प्रेरणा पवित्र आत्मा दे रहे हैं। हालेलुया। इसलिए सब लोग स्तुति करें, आराधना करें। अगर चाहे तो ये मैसेज को थोड़ी देर आप पॉज करें या स्टॉप करके आप तालियाँ बजाकर आराधना करें, आप गाना गाकर प्रभु की स्तुति करें। हालेलुया। प्रभु की आराधना करें, क्योंकि हमारा परमेश्वर की जो उपस्थिति है वो बहुत ही ज्यादा प्रसन्न हो रही है, वो बहुत ज्यादा शक्तिशाली आपके जीवन में प्रवर्तित होने वाली है। हालेलुया। इसलिए धन्यवाद करें, प्रभु को स्तुति करें। प्रभु हम धन्यवाद करते हैं, आपकी आराधना करते हैं। आप सर्वशक्तिमान प्रभु है, हम आपकी आराधना और स्तुति करते हैं। धन्यवाद पिता, आप अच्छे प्रभु है, आप हमें संभालने वाले प्रभु है, आप हमारे शरण स्थान है, आप हमारे ढाल है, उसके लिए धन्यवाद। आपने हमें अद्भुत तरीके से अब तक संभाला है प्रभु, आपने अच्छी नींद दी, आरोग्य से सेहत के साथ आज के दिन आपने हमें जगाया है, उस कृपा के लिए धन्यवाद पिता। हालेलुया। आज के दिन जयवंत हमें चलाने वाले उस विश्वास योग्यता के लिए धन्यवाद पिता। प्रभु आज के दिन ये आवाज सुनने वाले हर एक जन के लिए हम प्रार्थना करते हैं पिता, हर एक जन को आप अनुग्रहित करें, कोई भी नष्ट ना हो, कोई भी आपसे दूर ना हो प्रभु, सबको आप अपने पंखों के आड़ में संभाल रखे, हम प्रार्थना करते हैं। उनके हर एक विषयों पर प्रभु आप अद्भुत कार्य करें। आज के दिन उनके विलाप को आप नृत्य में बदल रहे, उसके लिए धन्यवाद। हालेलुया। आप उनको कमर, आपके, आप उनके कमर को बाँध रहे हैं, उसके लिए धन्यवाद। हालेलुया। आनंद का पटुका से आपने बाँध लिया, उसके लिए धन्यवाद। हालेलुया। जो भी बोझ, जो भी भार है, वो सब दूर करके आप उनको अपने आनंद से, आपके तेजस से आप भर रहे हैं, उसके लिए धन्यवाद। हालेलुया। प्रभु जो भी रोग से पीड़ित है, यीशु मसीह के नाम से चंगाई प्राप्त करे। हालेलुया। आरोग्य पूर्ण तरीके से उनके जीवन में वापस आए। हालेलुया। प्रभु हम जानते हैं आपका दान है चंगाई, आपने कोड़े खाए हमें चंगाई देने के लिए, जैसे वचन कहता है यीशु मसीह के कोड़े खाने से हमें चंगाई मिल गई है। आज के दिन वो चंगाई यीशु मसीह के नाम से परमेश्वर के जनों के ऊपर पूर्ण तरीके से वो चंगाई वहां पर प्रवर्तित हो, उप सर से लेके पैरों तक पूर्ण तरीके से यीशु मसीह के नाम से चंगाई प्रवर्तित हो उनके शरीर में। हालेलुया। धन्यवाद पिता, यीशु मसीह के नाम से कोई भी रोग हो, आप हर एक रोग के वैद्य है, इसलिए धन्यवाद। हालेलुया। प्रभु धन्यवाद, आपने पूर्ण तरीके से सुपरनैचुरल हीलिंग अपने बच्चों को दी है, पूर्ण आरोग्य दी है, उसके लिए धन्यवाद। अद्भुत तरीके से चंगाई देने के लिए धन्यवाद। हालेलुया। धन्यवाद पिता, धन्यवाद। आप अद्भुत कार्य करने वाले प्रभु हैं, आपसे सब कुछ संभव है, उसके लिए धन्यवाद। छुटकारा देने के लिए धन्यवाद। वैसे ही काम के भार से, बिजनेस के परेशानी में सब लोग को आपके हाथों समर्पित करते हैं प्रभु, आप उनके लिए खुशी और सबको सही तरीके से आपकी कृपा से आप उनको <clears throat> रास्ता बना दे। हम प्रार्थना करते हैं जो भी बच्चे हैं प्रभु उनको भी आप बुद्धि दे, ज्ञान दे कि वो अपने पढ़ाई में भी अनुग्रहित रहे, उनके परिवार को अनुग्रहित करे। हालेलुया। आज के हर एक मीटिंग को भी आप अनुग्रहित करें, हम प्रार्थना करते हैं। सारा आदर और महिमा आपको यीशु मसीह के नाम से हम मांगते हैं। आमीन, आमीन, आमीन। हालेलुया। प्रभु की कृपा और दया आपके जीवन में बहुत आयत से होकर के हम यीशु मसीह के नाम से आपको अनुग्रहित करते हैं और प्रार्थना करते हैं। आइए हम देखेंगे हमारा जो बाइबल रीडिंग पोर्शन जो एक साल तक अगर पढ़ना चाहें तो है उत्पत्ति की किताब 25 और 26, भजन संहिता 15 और मत्ती सुसमाचार, अ, 25 और 26। और अगर आप 6 महीने में पढ़कर खत्म करना चाहें तो निर्गमन की किताब 11 से लेके 15 तक। आमीन। हालेलुया। जरूर आप इसको पढ़ें, अ, ताकि आप पूर्ण तरीके से ये बाइबल, अ, पढ़ सके। हालेलुया। और अब दूसरी चीज़ ये है कि हमारा मलयालम में, अ, प्रार्थना और बाइबल स्टडी रहेगा मलयालम में, आप उसमें ज़रूर, अ, भागी हो सके तो हो। अगर आप मलयालम जानते हैं तो ज़रूर, नहीं तो फिर भी आप प्रार्थना ज़रूर करें। अगर आप प्रार्थना करेंगे तो आपको उसके भागी होने का भी प्र-, परमेश्वर आपके लिए रास्ता बना के देंगे। हालेलुया। अब तीसरी चीज़ ये है कि हमारे पासवान ऐसे कहते हैं कि काफ़ी लोग उनसे पूछते हैं व्हाट्सएप को लेके जो कन्फ्यूजन है उसके बारे में। आ, हमें एक चीज़ समझना ज़रूरी है कि परमेश्वर के वचन को कोई भी बांध नहीं सकता है, परमेश्वर के वचन को कोई भी पर, आ, उसमें रोक नहीं लगा सकता। इसलिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। जो भी है परमेश्वर हमारे लिए सही तरीके से रास्ता बना के देंगे, इसलिए प्रार्थना करें। हाँ, इसलिए कोई कुछ कहे बोलकर हमें वहाँ पर परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सही तरीके से सही समय में परमेश्वर हमारे लिए रास्ता बनाएँगे। हालेलुया। इसलिए शाम का जो बाइबल स्टडी है उसके बारे में उसमें हम प्रार्थना करते हुए आगे बढ़े। हालेलुया। आइए हम पढ़ेंगे भजन संहिता, सॉरी हम पढ़ेंगे आज, अ, दूसरा तिमोथी से, अ, चार का अठारह। उसमें ऐसे लिखा है, और प्रभु मुझे हर एक बुरे काम से छुड़ाएगा और अपने स्वर्गीय राज्य में उद्धार करके पहुंचाएगा। उसकी महिमा युगानुयुग होती रहे। आमीन। मेरे साथ कहे, यीशु मसीह की महिमा युगानुयुग होती रहे। एक साथ कहे, मेरे यीशु मसीह की महिमा युगानुयुग होती रहे। हालेलुया, आमीन। यहाँ पे पौलुस प्रेरित यहाँ पे तिमोथी से कहते हैं कि प्रभु ने मुझे हर एक दुष्कर्म या बुरे कामों से मुझे छुड़ाएगा। हालेलुया। दुष्ट के हर एक पद्धति से परमेश्वर छुड़ाएगा करके हम यहाँ पे देखते हैं। अगर हम पौलुस की भाषा में समझ सकते हैं कि परमेश्वर ने पहले भी छुड़ाया था, आज भी छुड़ाएगा और आगे भी छुड़ाते रहेंगे। हालेलुया। एक और भाग हम पढ़ सकते हैं, वहां पे ऐसे लिखा है, प्रभु ने घोर अंधकार या घोर मृत्यु से बचाया और बचाएगा और बचाता रहेगा। वैसे ही परमेश्वर हर एक बुरे काम से, एक काम नहीं, हर एक बुरे काम से परमेश्वर हमें छुड़ाएगा करके है ये वचन। हालेलुया।
इसलिए हमने यहाँ पे आज भजन संहिता में भी क्या सीखा कि हे यहोवा, मैं तुझे सराहूंगा क्योंकि तूने मुझे खींच कर निकाला है और मेरे शत्रुओं को मुझ पर आनंद करने नहीं दिया। हालेलुया। इसलिए मेरे प्रिय लोग, शत्रु के हर एक पद्धति से परमेश्वर हमें छुड़ाने वाला प्रभु है। हमें खुद कोशिश करने की जरूरत ही नहीं है, हमें सिर्फ परमेश्वर के पंखों के आड़ में बैठना है। परमेश्वर के उस रहस्य स्थान में हम छुपे रहेंगे तो प्रभु हर एक दुष्कर्मों से, हर एक शैतान के पद्धति से हमें बचा लेंगे। इसलिए अगर आप सुनते हैं कोई भी शत्रु के गलत काम के बारे में, आपको उस सब चीजों को सुनकर डरने की जरूरत नहीं है। भले साथ में मिलकर आपके खिलाफ कोई भी आलोचना बन रही हो तो भी आपको डरने की जरूरत नहीं है। शायद शत्रु जो है, शैतान कोई सामान या कोई चीज को इस्तेमाल कर रहे हो तो भी उससे आपको डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप प्रभु के जन हैं, प्रभु के बच्चे हैं। क्योंकि हर एक चीज से आपको छुड़ाने के योग्य परमेश्वर हमारे साथ है। जैसे ईयोब कहता है कि हर एक कष्टों से परमेश्वर ने बचाया है, छह कष्टों से, सात कष्टों से, सब चीजों से परमेश्वर ने छुड़ाया है। वैसे ही परमेश्वर के जन के लिए जो भी खिलाफ में कोई भी चीज आगे बढ़े तो भी उन सब चीजों से छुड़ाने वाला परमेश्वर हमारे साथ है। इसलिए हाथ उठाकर प्रभु की स्तुति करें। हालेलुया। भजन संहिता 121 के 7 और 8 में हम ऐसे पढ़ते हैं, यहोवा सारी विपत्ति से तेरी रक्षा करेगा, वह तेरे प्राण की रक्षा करेगा। हालेलुया। इसमें क्या लिखा है कि सारी विपत्ति से, अब कोई भी विपत्ति हो, वो एक ना, हमारी जीभ की जो विपत्ति है या कोई श्राप हो या कोई भी किसी भी तरीके की विपत्ति हो, भले वो आ, शायद हम नक्षत्र के दोष को बोलते होंगे या कोई भी किसी भी तरीके का श्राप हो तो भी डरने की जरूरत नहीं, क्योंकि परमेश्वर का ये एक वादा है, यहोवा सारी विपत्ति से तेरी रक्षा करेगा, वह तेरे प्राण की रक्षा करेगा। हालेलुया। लोग आपसे कहते होंगे कि आपको ये बाप दादाओं से ये श्राप आपके घर में है या आपके जीवन में या पारिवारिक तौर से या परंपरा से होती आई हुई एक श्राप है करके, तो भी आप जान ले कि एक बार यीशु मसीह को जानने के बाद, यीशु मसीह को देखने के बाद, यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता मानने के बाद आप एक नए सृष्टि बन जाते हैं। उसके बाद आपके पीछे जो भी श्राप थे वो सब खत्म, वो सब वहां पे भस्म हो जाता है। अब आप नई सृष्टि यीशु मसीह में आप शुरू करते हैं। इसलिए मेरे प्रिय लोग, हर एक विपत्ति से आपको बचाने योग्य हमारा परमेश्वर है। यहोवा तेरे आने जाने में तेरी रक्षा अब से लेकर सदा तक करता रहेगा। हालेलुया।
इसलिए मेरे प्रिय लोग धन्यवाद करें, स्तुति करें। परमेश्वर एक दिन के लिए या एक समय के लिए नहीं हमारी रक्षा करते हैं, वो अब से लेकर सदा तक करता रहता है। जरा हम आपसे पूछें कि क्या आप अपने बच्चों को एक दिन या एक समय के लिए रक्षा करते हैं? उनको जो जरूरत है वो आप थोड़े समय के लिए देते हैं क्या? नहीं मेरे प्रिय लोग, परमेश्वर को जानने वाले ये समझ ले, हमारा परमेश्वर जिंदगी भर अनंत जीवन तक, हालेलुया, हमारे आने जाने में हर चीज को सदा तक हमें उसमें से बचाने और सदा तक हमारी रक्षा करने योग्य प्रभु हमारे साथ है। हालेलुया। इसलिए दुष्ट के कोई भी प्रवृत्ति से डरने की जरूरत नहीं है, आपको ना निराशा में जीने की जरूरत है। कोई भी दुष्कर्म, कोई भी शत्रु की पद्धति आपके जीवन में पूरी नहीं होगी। इसलिए हाथ उठाकर स्तुति करें, हर एक दुष्कर्मों से परमेश्वर मुझे बचाएंगे। हालेलुया। वचन संहिता छियालीस में हम ऐसे पढ़ते, परमेश्वर हमारा शरण स्थान और बल है, संकट में अति सहज से मिलने वाला सहायक है। वचन संहिता चौंतीस के चार में लिखा है, मैं यहोवा के पास गया तब उसने मेरी सुन ली और मुझे पूरी रीति से निर्भय किया। आमीन। इसलिए मेरे प्रिय लोग, हमारे जीवन में कोई भी भय हो, अगर रोग का भय हो, आपको डर लगता है कि ये सारे सिम्टम्स है तो शायद मुझे ये कोई रोग होने वाला है, डरे ना। हर एक भय से परमेश्वर हमें बचाएंगे। हालेलुया। पूरी रीति से निर्भय करने वाला प्रभु है। पैसों को लेके होगा या अंधकार को लेके डर लगता होगा, हर एक डर से परमेश्वर हमें दूर करेंगे। हालेलुया। क्योंकि प्रभु हमें सुरक्षा सदा तक के लिए देते हैं। हालेलुया। भजन संहिता में हम एक और वचन पढ़ सकते हैं 62 का 8, उसमें लिखा है, हे लोगों, हर समय उस पर भरोसा रखो, उससे अ-, अपने, अपने मन की बातें खोल कर कहो, परमेश्वर हमारा शरण स्थान है। हालेलुया। और आगे लिखा है सेला, उसका मतलब क्या है कि हम जरा मनन करें, ध्यान दें, अवलोक करें कि हर एक समय हमें किस पर भरोसा रखना है, प्रभु पर, हमारे यीशु मसीह पर रखना है। और अपने मन की बातें खोल कर कहो, हमारा जो भी भार है, मन में जो भी बात है, खुशी की बात हो या कोई भी बात हो, दुख की बात हो, विपत्ति से आप डरते हो, कोई भी बात हो, सब, सब कुछ परमेश्वर के सामने खोल कर रखे, क्योंकि परमेश्वर हमारा शरण स्थान है, परमेश्वर हमारा ढाल है, परमेश्वर हर एक शत्रु के पतिति से बचाने योग्य प्रभु है। इसलिए मनुष्य पर आसरा ना रखे, ना किसी और चीज पर आसरा रखे, ना पैसों के ऊपर आसरा रखे, किसी भी तरीके के स्रोत पर आसरा ना रखे, लेकिन सिर्फ परमेश्वर पर अपना आशा और भरोसा रखे, क्योंकि प्रभु हर एक दुष्कर्मों से हमें छुड़ाएंगे। आज के दिन परमेश्वर पर विश्वास रखे, हर एक दुष्ट के पतिति से परमेश्वर हमें बचाएंगे। दुष्ट की आशा वहां पर खत्म हो जाएगी, वो नाश हो जाएगी, क्योंकि परमेश्वर हमें छुड़ाने वाला है। हालेलुया।
इसलिए धन्यवाद दे, स्तुति करें विश्वास के साथ, हाथ उठाकर प्रभु की स्तुति करें, एक और बार स्तुति करें प्रभु को। हालेलुया, धन्यवाद। अपनी आंखों को उठा, उठा उठाकर खोलकर प्रभु की स्तुति करें। परमेश्वर ने हमारी विपत्ति से हमें बचा लिया है, हर एक विलाप को नृत्य में बदल दिया, इसलिए खुशी के साथ स्तुति करें। हालेलुया। इसलिए परमेश्वर आपको बहुत अच्छे आशीष दे। मेरे साथ का यीशु मसीह के नाम से हम बढ़ेंगे और बढ़ेंगे और बढ़ते ही जाएंगे। आमीन। Hallelujah. God bless you, God bless you, God bless you.